नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों आप सबको महिला समा जाओं ओनलाइन क्लासिस के लिए स्वागत कक्षा पांच वी विशय हिंदी पार्ट नव बांध चात्रों आप रुदों के बारे में जानते हैं है ना जानते होंगे गर्मी, सर्दी और बरसाथ बरसाथ, बरसाथ के दिनों में नदियों का जल स्तर उपर उठने लगता है और पानी नदी के किनारों से उपर उठकर पहने लगता है तता गाउं में जाने लगता है और चारों और पानी बर जाता है जिसे बाढ कहते हैं और बाढ से बचनी के लिए जो मोटे चोड़े और हूंचे में बनाये जाते हैं उसे क्या कहते हैं? बांध कहते हैं क्या कहते हैं? बांध, बांध का मतलब है डाम अने कट्टू चात्रों मैं आपको कुछ बांध के नाम बताती हूँ आप बांध के नामों को जानते हैं ना? जानते होंगे हैं ना? कोईना डाम महारास्ट्रा, बवानी सागर डाम तमिल नाडू, तुंगबद्रा डाम करनाटका, बाक्रान अंगल डाम पंजाब और हिमाचर प्रदेश इराकुड डाम हुरिसा, नाकार्जुन सागर डाम आंध्रप्रदेश, इंदिरा सागर डाम मध्यप्रदेश, आदी हैं आप लोग जानते होंगे हैं ना? इन बांधों के नामों को अब शब्दार्त देखिए, सुकत, आराम दायक, कम्फर्टबल सैर, गूमना फिरना, गोईंग अरोंड निगरानी, देख्रेक, सुपविजन, मजबूत, जोर्दार, स्ट्रॉंग उद्यान, बगीचा, गार्डन द्वनी, आवास, सौंग प्रकाश, उजाना, लाइट अब पाट को देखिए गत सप्ता, पांचवी कक्षा के चालीस चात्र, चात्राए अपने शिक्षक के साथ, नापपुर में बान देखने गए यात्रा, रेगाडी से ती, और सच्मुच सुकत्ती बान्द का नाम था, टाइगर बान्द यह कृष्णा नदी पर बनाया गया था गत सप्ता, पांचवी कक्षा के चालीस चात्र, चात्राए अपने शिक्षक के साथ, नापपुर में बान देखने गए पांचवी कक्षा के कितने चात्र, चालीस चात्र चात्र आए 40 स्टूडेंट्स अपने शिक्षक के साथ, नापपुर में बान देखने गए नापपुर अल्ली इननन नुड़कोदरू, ढैमनन नुड़के, ओदरू तमा टीचर होंदिगे शिक्षक, शिक्षक का अन्यलींग रूप, शिक्षिका चात्र का बहुत चन रूप, चात्रा आए कक्षा, कक्षा का बहुत चन रूप, गत्यसपता, पांचवी कक्षा के 40 चात्र चात्र आए अपने शिक्षक के साथ, क्या देखने गए? नापपुर में बान देखने गए कहा नागपूर में बान्ध बान्ध कमतलब है डाम अने कट्टू खड़दवारा एन अगित्तू 50 दरगतिया 40 जना मक्लू 40 स्टूडेंट्स तम्मा टीचर नोंदिगे नागपूर गे धहमनन नोड़के होगिद्रू यात्रा रेल गाड़ी सेती सो याउद रिंदर ट्रागल माड़िद्रो रू यात्रा यात्रा मतलब ट्रागल रेल गाड़ी ट्रेनले होगिद्रो और सच्मुच सुकत्ती निज्वागलो नो आराम अगित्तू आराम दाये सुकत का मतलब है आराम दाये कमफटबल नाम था टाइगर बान्द, बान्द का नाम क्या था, टाइगर बान्द, या क्रिश्णा नदी पर बनाया गया था, कौन से नदी पर बनाया गया था, क्रिश्णा नदी पर बनाया गया था, नदी, नदी का बहुत चंडरो नदीया, नदी का बहुत चंडरो नदीया, क्रिश कृष्णा नदी बारत में बहने वाली एक नदी है या पस्चिमी काट के परवत महावरेश्वर से निकलती है कृष्णा नदी पर दो बांद बनाए गए हैं जिसमें से एक श्रीशेलम में श्रीशेलम बांद और दूसरा नागाचुन पहाड़ी पर है गत सब्ता कौन सी कक्षा के 40 चात्र बांद देखने गएते 5 वी कक्षा के कितने चात्र? 40 चात्र आएं कहां गएते? नागपूर गएते क्यों गएते? बांद देखने के लिए गएते यात्रा रेलगाडी सी थी और यात्रा बहुत ही अराम दायक थी बांद का नाम क्या था? बांद का नाम था टाइगर बांद टाइगर बांद किस नदी पर बनाया गया था? कृष्टना नदी पर बनाया गया था शाम के साथ बजे हुए थे इसलिए सहर अगले दिन के लिए रखा गया हम सब बांद के पास एक आश्रम में टह रहे थे सुबह होते ही सब लोग सहर के लिए तैयार हुए बच्चों का लीडर था सुनील सबी बच्चों को दस-दस के चार हिसों में बांटा गया शाम के साथ बजे हुए थे सो औरेला ट्रेनिंदा होगी अल तरपश्टत के इस्टत आगी तो संजे योड गंटे हागी तो शाम, शाम का विलोम रूप सुबह सुबह कितने बजे हुए थे शाम के साथ बजे हुए थे योड गंटे अगित्तो सवय नुकला का गित्तो इसलिए सायर अगले दीन के लिए रखा गया आधरीन्दा आउटिंग अलेला एन नोड़के होलबे कोन कोनीदरो डामन नोड़के होलबे कोन कोनीदरो आधरीन्दा वंदु विश्य वन्ना नेक्स्ट डेगे आखोल्टरे इसलिए साय रागले दीन के लिए रखा गया सो नेक्स्ट डे ओगाना यह कंदरे संजी ओल गंटा अग बिटीदियाल भा सो अधरींदा इन मड़ना नेक्स्ट डे ओगाना अन्ता अन्कों तरे अन्कोंडरू हम सब बान्त के पास एक आष्ट्रम में टहरेते इसलिए वे सबी बच्चे आष्ट्रम में टहरेते आष्ट्रम कहाते बान्त के पास ही थे शाम के साथ बज़े हुए थे इसलिए वे सबी बच्चे अगले सहर अगले दीन के लिए रखा गया और बान्त के पास ही एक आष्ट्रम में वे सबी टहरेते सुबह होते ही सब ब्लोग सहर के लिए तैयार हुए सो एने नियावयो प्लेस ना नोडबै कोन कोनी दरो आनोड़ुदु कोगोदु कोस करा एन माड़ दर आउटिंगोस करा एन माड़ दरो एल्लारु बेडगे आग तक्ष्णने एल्लारु रेडिया आगी दरो सुबह होते ही सब लोग सहर के लिए तैयार हुए बच्चों का लीडर था सुनील बच्चों का लीडर कोन था सुनील बच्चा, बच्चा का नियालिंग रूप बच्ची और बच्चा का बहुचन रूप बच्चे सबी लोग सहर के लिए तैयार हुए और बच्चों का लीडर कौन था, सुनी, सबी बच्चों को 10-10 के 4 हिसों में बाटा गया, कितने चात्राई बान देखने के लिए गए थे, नाधपुर गए थे, 40 चात्र, कितने चात्र, 40 चात्र है ना, सबी बच्चों को, सुबह होते ही सब लोग, क्या देखने के लिए, सैर देखने के लिए तैयार हुए, और बच्चों कल रेखने के लिए, सबी बच्चों को कितने बाहिसों में बांटा गया, दस दस के चार हिसों में, अत्त मकडा नागी, नालक को बागगडा अगी, नाक को गुरूप अगी माडला आई तू. शिक्षक की निगरानी में बच्चे बांद देखने निकले, या महारास्टा की सबसे बड़ी जल परियोजना है, या बांद मिट्टी से बना मजबूत बांध है, इसमें 21 दर्वाजे हैं, इस बांद से बारी मात्रा में बिजली पैदा की जाती है, शिक्षक की निगरानी में बच्चे बांद देखने निकले, शिक्षक की निगरानी में बच्चे बांद देखने निकले, शिक्षक की निगरानी में, शिक्षक करे, टीचर न उँद में बिचारने लिए, शिक्षक की निगरानी में बच्चे निगरानी में, में स्चित है इसकी राजदानी महारास्टा की राजदानी उंबर है जो बारत का सबसे बड़ा शहर और देश की आर्तिक राजदानी के रुप में भी जानी जाती है जानते हैं ना महारास्टा के बारे में महारास्टा की सबसे बड़ी जल परियू जना है सो महारास्ट दा इल्लादे किंतनों दोड़ दा उन्दो वाटर प्रोजेक्ट आगी दे सो इदो उन्दो दोड़ उन्दो जल परियो जनो प्रोजेक्ट आगी रतकन्त दू यह बान मिट्टी से बना मजबूत बान्द है इसमें 21 दर्वाजे है इस बान से बारी मात्रा में बिजली पैदा की जाती है सो दुड़ गात्र दली मेहन मारतरेली एलेक्टिसिटी अंद्रे पावर विद्धियो तरना उत्पादने मार लागते इवन दो डैम नमुकांद्रा डैम नींदाम शिक्षक की निगरानी में सभी बच्चे बान्द देखने निकले यहां मरास्टा की सबसे बड़ी जल परियो जना है इस बान्द किस से बना मजबूत बान्द है मिटी से बना मजबूत तुम बने स्टॉंग गिरतक अंद्र दैम अगि दे इसमें कितने दर्वाजे हैं इस बान्द से बारी मात्रा में बिजली पैदा की जाती है इस बान्द से पास के कही प्रदेशों को कोपानी और बिजली मिलती है बान्द के पास में एक बड़ा उद्यान है उद्यान में एक बड़ा सा फवारा है शाम होते ही द्वनी एवं प्रकाश के साथ फवारों का दृश बहुत अच्छा रगता है इस बान्द से पास के कही प्रदेशों को इस बान्द से पास के कही प्रदेशों को क्या मिलती है को पानी और बिजली मिलती है बान्द के पास में एक बड़ा उद्यान है उद्यान में एक बड़ा सफ हुआ रहा है वंदो फाउंटेन है बड़ा का विलोम रूप क्या है छोटा शाम होते ही द्वनी एवं प्रकाश के साथ फवारों का दुरुष बहुत अच्छा लगता है इस बान्द से पास के कई प्रदेशों को क्या मिलती है पानी और बिजली मिलती है बान्द के पास में क्या है बड़ा सा उद्ध्यान है उद्ध्यान में क्या है उद्ध्यान में एक बड़ा सा फवारा है फवारा शाम को देखने के लिए बहुत ही अच्छा लगता है क्यूंकि द्वनी एवन प्रकाश के साथ फवारों का दुरुष्य बहुत अच्छा लगता है गुरु जी ने कहा कि इसी क्षेत्र में अजन्ता एलोरा की गुफाये है अगले दिन सुबा आम सब बलावटाये गुरु जी ने हमें सैर के बारे में नीबन लिखने को कहा गुरु जी ने कहा कि इसी क्षेत्र में अजन्ता एलोरा की गुफाये है सो एलिग ओगी द्रोरु महारास्रत्रा ओगी द्रल्वा सो आदरींदा गुरु जी ने हमें अजन्ता एलोरा की गुफाये है यहां बहुत दर्म से संब्धी चित्रैन और शिर्पकारी देखने को मिलते है अगली दीन सुबा हम सब ब्लावट आई सो नेक्स्ट डे नायतो यहलारो अलिएंदा वापस इन्तिर्गी बत्य हो रूरु रुपतलपतर बंदरो गुरु जी ने हमें सहर के बारे में निबन दिखने को कहा चात्रो बान पाट को समझ गये है ना बान से बिजली या क्या कहते है विद्यूत उत्पादन किया जाता है पास के प्रदेशों को पानी भी मिलती है समझ रहे हैं ना ग्रोहकार्य उत्तर लिकिये पहला प्रश्ट चात्र नागपूर कैसे पहुंचे दूसरा प्रश्ट टाइगर बान किस नदी पर बनाया गया है टाइगर बान किस नदी पर बनाया गया है वच्चन बदलकर लिखिये पहला रेल गाडी दूसरा बच्चा दूसरा प्रश्ट बच्चा धन्यवाद चात्रों